हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है छाया भीसे। मेरे Digi App inspiration चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरे वीडियोस आपको पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि हम हीरे जैसा चमचमाता animation इफेक्ट अपने अल्फ़ाबेट के ऊपर किस तरह से अप्लाई करके ले सकते हैं और वो भी powerpoint में बहुत खूबसूरत सा animation यहाँ पे बन जाता है। और ये जो animation इफेक्ट है ये आप अल्फ़ाबेट के ऊपर अप्लाई करके ले सकते हो। text के ऊपर अप्लाई नहीं कीजिए क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग टास्क है, टाइम कंज्यूमिंग animation इफेक्ट है, थोड़ा टाइम लगता है ये animation इफेक्ट बनाने के लिए, लेकिन बहुत खूबसूरत सा animation इफेक्ट यहाँ पे बन के रेडी हो जाता है। तो बहुत बड़े बड़े text के ऊपर अप्लाई करने के लिए जाएंगे तो उतना टाइम रहेगा आपके पास, तो आप अप्लाई करके ले सकते हो, नहीं तो एक सिंगल अल्फ़ाबेट के ऊपर भी आप ये जो animation है अप्लाई करके ले सकते हो, क्योंकि logo रहता है। अगर आपको एनिमेटेड logo बनाना है, हीरे जैसा चमचमाता इफेक्ट logo या अल्फ़ाबेट, एक सिंगल अल्फ़ाबेट के ऊपर आपको अप्लाई करके लेना है, तो इस तरह से अभी मैं आपको दिखाने वाली हूँ, तो आप अप्लाई करके ले सकते हो आसानी से। ठीक है, खास करके लोगों के लिए ही मैं आपको दिखाने वाली हूँ यह animation इफेक्ट हम किस तरह से बना सकते हैं। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। अभी मैंने क्या किया है तो एक इंटरनेट से इमेज डाउनलोड करके ली है। ये जो इमेज है ना, ये देखिए, इसके ऊपर हमें हीरे हीरे जैसा चमचमाता कलर मिल रहा है, कॉम्बिनेशन मिल रहा है कलर का। ये कलर कॉम्बिनेशन यूज करके मैं अल्फ़ाबेट बनाने वाली हूँ अपना। तो चलो सीखते हैं किस तरह से ये animation इफेक्ट बनाना है, स्टार्ट करते हैं। तो ये जो इमेज है सबसे पहले मैं साइड में रख देती हूँ और यहाँ पे हमें एक अल्फ़ाबेट टाइप करके लेना है। तो उसके लिए हमें इंसर्ट में जाना है और यहाँ पे text बॉक्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस तरह से मैंने text बॉक्स इंसर्ट कर लिया। कैप्स लॉक ऑन कर लेती हूँ, ए अल्फ़ाबेट में यहाँ पे टाइप कर लेती हूँ और अभी मैं इसे सिलेक्ट कर लेती हूँ और थोड़ी फॉर्मेटिंग कर लेते हैं। तो इसका कलर मैं चेंज कर रही हूँ और यहाँ से मैं इसका फॉन्ट चेंज कर रही हूँ। हेवी फॉन्ट मुझे चाहिए तो एरियल ब्लैक मैंने रख दिया और हम फॉन्ट की साइज भी चेंज करके ले लेते हैं। 344 साइज में यहाँ पे रख रही हूँ, एंटर की मैं प्रेस कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से अल्फ़ाबेट मैंने यहाँ पे इंसर्ट करके ले लिया। अभी ये जो अल्फ़ाबेट है हमें क्या करना है, कट करना है। तो किस तरह से हम कट करके ले सकते हैं, तो इंसर्ट में जाएंगे और हमें यहाँ पे शेप्स में जाना है और यहाँ पे ट्रायंगल शेप में इंसर्ट करके ले रही हूँ। देखिए इस तरह से ये शेप मैंने इंसर्ट कर लिया और अभी हम इसे ये जो अल्फ़ाबेट है इसके ऊपर इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। इसके अंदर का कलर नो फिल करके निकाल लेती हूँ। लाइन ऑप्शन में जाके इसका कलर मैं चेंज करके ले लेती हूँ, व्हाइट कलर अप्लाई कर देती हूँ। अभी ये जो ट्रायंगल है इसको एक कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट बना लेते हैं। इसकी साइज थोड़ी सी मैं इस तरह से बढ़ा रही हूँ और इसके ऊपर इस तरह से एडजस्ट करके ले लेते हैं। देखिए इस तरह से प्रॉपरली हमें अच्छे से जैसा अच्छा लगे उसके हिसाब से एडजस्ट करके लेना है।
ठीक है, देखिए इस तरह से मैं थोड़ा एडजस्ट करके इसे ले रही हूँ। और अभी हमें क्या करना है तो ये पूरा पोर्शन सिलेक्ट करना है और हमें जाना है शेप फॉर्मेट के अंदर, मर्ज शेप्स में जाना है और यहाँ पे फ्रेगमेंट पर क्लिक कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा ये जो अल्फ़ाबेट है कट हो जाएगा अलग अलग पार्ट्स में। तो अभी जो पार्ट हमें नहीं चाहिए वो सिलेक्ट करके इस तरह से हम डिलीट करते जाएँगे। देखिए ये वाला पार्ट नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, बाहर का जो पोर्शन है वो पूरा मैं सिलेक्ट करके इस तरह से डिलीट कर रही हूँ। और इसके अंदर भी एक ट्रायंगल है, इसे मैं सिलेक्ट कर रही हूँ और डिलीट करके ले लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से एक दो तीन चार पाँच, पाँच पार्ट में हमने ये जो अल्फ़ाबेट है अपना वो डिवाइड कर लिया या कट कर लिया। तो, तो अभी हमें ये जो अल्फ़ाबेट है इसको छोटे-छोटे पार्ट्स में कट करना है। तो छोटे-छोटे पार्ट्स में कट करने के लिए हमें इंसर्ट में जाना है, शेप्स में जाना है। यहाँ से मैं वापस ट्रायंगल शेप ही सिलेक्ट करके ले रही हूँ। इस ट्रायंगल शेप को इस तरह से मैं यहाँ पे ड्रॉ करके ले लेती हूँ। ट्रायंगल शेप का अंदर का कलर नो फिल करके निकाल लेते हैं और इसे लाइन कलर में व्हाइट रख देती हूँ। और अभी ये जो ट्रायंगल है इसको कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर लेंगे, इसे रोटेट करेंगे, छोटा बड़ा करेंगे और अच्छे से अलग-अलग पार्ट्स जैसे कि बहुत अच्छे से अलग-अलग पार्ट्स बन जाए उसके हिसाब से मैं ये जो ट्रायंगल है इसे कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट करके रोटेट करके साइड छोटी बड़ी करके एडजस्ट करके ले लेती हूँ अपने इस अल्फ़ाबेट के ऊपर। चलो तो मैं फटाफट से एडजस्ट कर लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने प्रॉपरली ये जो ट्रायंगल है इसे एडजस्ट कर लिया। तो अभी हम क्या करेंगे, तो ये पूरा पोर्शन सिलेक्ट कर लेंगे और हमें शेप फॉर्मेट के अंदर ही जाना है, मर्ज शेप्स में जाना है और यहाँ पे फ्रेगमेंट पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए अपना अल्फ़ाबेट इस तरह से छोटे-छोटे पार्ट्स में कट हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, तो जो बाहर का ट्रायंगल का पोर्शन है जो हमें नहीं चाहिए वो मैं सिलेक्ट करके फटाफट से डिलीट कर लेती हूँ। तो चलो मैं फटाफट से ये डिलीट कर रही हूँ बाहर का पोर्शन। तो देखिए इस तरह से मैंने ये पूरा पोर्शन भी डिलीट कर लिया और जितना भी बाहर था वो पूरा पोर्शन मैंने डिलीट कर लिया। और अभी हम ये पूरा अल्फ़ाबेट या छोटे-छोटे टुकड़े हैं उन सबको मैं एक साथ सिलेक्ट कर लेती हूँ और इसे हमें कलर डालना है, थोड़ी बहुत फॉर्मेटिंग भी अप्लाई करनी है। तो चलो कैसे करते देखते हैं। तो उसके लिए अभी मैं क्या करूँगी, अपनी जो ये हमने इंटरनेट से डाउनलोड, डाउनलोड की हुई इमेज है इसे मैं सिलेक्ट करके देखिए यहाँ पे ले रही हूँ, इसके अंदर का कलर मुझे ये जो अल्फ़ाबेट है उसके छोटे छोटे टुकड़ों में डालना है। तो उसके लिए मैं पूरा पोर्शन सिलेक्ट कर लेती हूँ और यहाँ पे ग्रेडियंट फिल ऑप्शन में जाएँगे और इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो अभी देखिए मैंने क्या किया है तो पहले से ही यहाँ पे कॉम्बिनेशन सेट करके रखा हुआ है। आसानी से हम इसके ऊपर से ही मैंने कॉम्बिनेशन कलर का बनाया और इस तरह से सेट करके लिया हुआ है। तो टाइप ऑप्शन में मैंने रेक्टेंगुलर रखा हुआ है और इसका डायरेक्शन भी मैंने चेंज करके ये वाला डायरेक्शन यूज किया हुआ है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे पहले से ही एडजस्टमेंट करके रखी हुई थी, पूरी की पूरी एडजस्टमेंट अपने इस अल्फ़ाबेट के ऊपर अप्लाई हो चुकी है। तो अभी हमें क्या करना है, तो इफेक्ट ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे हमें इसे थ्री डी फॉर्मेट अप्लाई करना है। तो थ्री डी फॉर्मेट पर मैंने क्लिक कर दी, टॉप टॉप बेवल में जाएंगे, यहाँ पे एंगल ऑप्शन पे मैं क्लिक कर रही हूँ और बॉटम बॉटम बेवल में भी हमें एंगल ऑप्शन पे ही क्लिक करनी है। और यहाँ पे थोड़ी चेंजेस चेंजेस हमें करने हैं। तो टॉप बेवल में विड्थ है ना, हमें चेंज करके लेनी है। तो यहाँ पे मैं विड्थ डाल रही हूँ फिफ्टीन और हाइट हमें चेंज करके लेनी है फोर्टीन। तो देखिए इसके हिसाब से मैंने यहाँ पे एडजस्टमेंट कर ली। और बॉटम बेवल में भी हमें विड्थ और हाइट चेंज करके लेनी है। तो विड्थ में यहाँ पे इलेवन रख रही हूँ और हाइट हमें सिक्स ही रखनी है। अभी मैं एंटर की में यहाँ पे प्रेस करके ले रही हूँ और नीचे की तरफ कुछ चेंजेस हमें नहीं करने हैं। यहाँ पे मटेरियल ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्ट ही है, देखिए वार्म मैट करके, तो ये पहले से ही सिलेक्टेड ही है और मुझे वार्म मैट ही चाहिए। तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे पूरी फॉर्मेटिंग की सेटिंग कर ली है। और अभी हम ये जो फील एंड लाइन करके ऑप्शन इसके ऊपर जाएंगे और नो लाइन पर क्लिक करके इसकी लाइन भी निकाल लेंगे। अभी मैं बाहर क्लिक करके आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना खूबसूरत सा यहाँ पे अपना अल्फ़ाबेट रेडी हो चुका है। अभी ये जो इमेज है ये मुझे नहीं चाहिए, मैंने सिलेक्ट करके डिलीट कर दी। अभी ये पूरा पोर्शन सिलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल जी करके इसका ग्रुप बना देंगे और कंट्रोल डी करके इसे डुप्लीकेट कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। और अभी वापस ये पोर्शन सिलेक्ट कर लेंगे और इसे अनग्रुप करके लेंगे। तो शेप फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पे ग्रुप ऑप्शन में जाके यहाँ पे मैं अनग्रुप पर क्लिक कर लेती हूँ, तो ये अनग्रुप हो जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, तो यहाँ पे भी कलर में थोड़े मुझे चेंजेस चाहिए, तो उसके हिसाब से मैं चेंजेस यहाँ पे कर रही हूँ। तो सपोज मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे ये जो लाइट ब्लू कलर है इसे मैं निकालना चाहती हूँ, तो इस तरह से मैंने इसे निकाल लिया। और ये देखिए यहाँ पे भी ये जो लाइट ब्लू है इसे मैंने यहाँ से निकाल लिया। इस तरह से मैंने यहाँ पे चेंजेस कर लिए और वापस मैं इसे पूरा सिलेक्ट कर लेती हूँ और वापस हमें इफेक्ट ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे भी हमें चेंजेस करने हैं। तो टॉप बेवल में जाएंगे, यहाँ पे मैं फाइव डाल रही डाल रही हूँ, विड्थ मुझे फाइव चाहिए और हाइट मुझे यहाँ पे चाहिए दस, तो यहाँ पे मैं टेन डाल रही हूँ, एंटर की मैं प्रेस कर रही हूँ। और बॉटम बेवल में भी हमें विड्थ चेंज करके फाइव डालनी है और हाइट हमें सिक्स ही रखनी है। और अभी नीचे जाते हैं तो यहाँ पे लाइटिंग ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे ये जो ऑप्शन है फ्लड करके, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर देती हूँ। ये लाइटिंग ऑप्शन मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, बाहर क्लिक कर देते हैं। तो इस तरह से देखिए थोड़ा बहुत चेंज हमने जो कलर कॉम्बिनेशन और इफेक्ट्स है उसमें कर लिया।
तो अभी हम क्या करेंगे तो ये पूरा पोर्शन वापस सिलेक्ट कर लेंगे और अभी हम इसे animation इफ़ेक्ट अप्लाई कर लेंगे। तो animation इफ़ेक्ट अप्लाई करने के लिए यहाँ पे मैं एनिमेशंस में जा रही हूँ, यहाँ पे ऐड animation में जा रही हूँ और यहाँ पे हमें मोर एग्जिट इफेक्ट्स में जाना है और यहाँ पे फेड ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर मैं क्लिक कर देती हूँ और ओके पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, ये animation इफ़ेक्ट यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। तो यहाँ पे मैं फॉर्मेट बैकग्राउंड का ऑप्शन बंद कर देती हूँ और यहाँ पे animation पैन एक्टिव कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने animation पैन एक्टिव कर लिया। देखिए यहाँ पे बहुत सारा animation इफ़ेक्ट छोटे छोटे पार्ट्स थे उन सभी के ऊपर अप्लाई हो चुका है। तो यहाँ पे बाजू में एक छोटा सा एरो, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देती हूँ, टाइमिंग में जाती हूँ और यहाँ पे थोड़ी सेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे आएगा स्टार्ट विद प्रीवियस, इसका ड्यूरेशन 0.5 सेकेंड से रखना है और repeat until end of slide रखेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से animation इफ़ेक्ट अपना यहाँ पे एक animation इफ़ेक्ट कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, तो ये देखिए सबसे नीचे का animation सबसे पहले हमें सिलेक्ट करके लेना है इस तरह से और बाद में कंट्रोल बटन प्रेस करके रखना है। ऊपर के दो छोड़ के ये वाला animation मैं सिलेक्ट कर रही हूँ, वापस ऊपर के दो animation छोड़ के ये वाला animation सिलेक्ट कर रही हूँ, ऊपर के दो animation इफेक्ट छोड़ के ये वाला animation सिलेक्ट कर रही हूँ। इस तरह से मैं दो दो animation छोड़ के animation सिलेक्ट करते जा रही हूँ। ठीक है, मैं फटाफट से सिलेक्ट कर लेती हूँ इसे। ये देखिए इस तरह से मैंने सिलेक्ट भी कर लिया। अभी हम क्या करेंगे, तो इसका जो ड्यूरेशन है हमें चेंज करना है। तो इसका ड्यूरेशन मैं वन रखने वाली हूँ, तो यहाँ पे मैं चेंज कर लेती हूँ। इस तरह से मैंने ड्यूरेशन इसका चेंज कर लिया। और अभी हमें क्या करना है, तो देखिए वापस मैं बाहर क्लिक कर लेती हूँ। सबसे ऊपर का animation मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अभी मैं कंट्रोल बटन प्रेस करी हूँ। अभी दो animation छोड़ के नीचे का animation इस तरह से मैंने सिलेक्ट कर लिया। वापिस दो animation इफेक्ट छोड़ के हमें ये वाला animation सिलेक्ट करना है। वापिस दो animation छोड़ के ये वाला animation सिलेक्ट करना है। फटाफट से मैं animation सिलेक्ट करके ले लेती हूँ। देखिए इस तरह से मैंने ये जितना भी animation था वो मैंने पूरा सिलेक्ट करके ले लिया है यहाँ पे। मतलब सबसे पहला animation सिलेक्ट कर दिया, दो animation छोड़ के उसके बाद का animation, उसके हिसाब से मैंने ये सिलेक्शन कर दिया है। और ये क्या हो गया है, तो बहुत सारे छोटे छोटे पार्ट्स को हमने animation इफेक्ट अप्लाई किया है, तो बहुत ज़्यादा हेवी हो चुकी है अपनी फाइल। तो उसके लिए थोड़ा स्लो स्लो अपना इफेक्ट कंप्यूटर मैनेज करता है या लेता है, तो उसकी वजह से थोड़ा टाइम लगता है। तो अभी देखिए ये सिलेक्शन के लिए मुझे थोड़ा टाइम लगा। तो अभी हमें क्या करना है, तो ये पोर्शन तो हमारा सिलेक्ट करके हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, तो एग्जिट में जाके जो हमने फेड animation इफेक्ट अप्लाई किया था उसकी जगह पे मुझे रिप्लेस करके एंट्रेंस में जाके फेड animation इफेक्ट अप्लाई करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगी, रिप्लेस करना है, मुझे ऐड नहीं करना। तो यहाँ पे ऐड animation में जाऊंगी नहीं, मैं रिप्लेस करने के लिए ये वाला पोर्शन यूज करूंगी। तो यहाँ पे देखिए एरो है, इसके ऊपर मैं क्लिक कर देती हूँ और यहाँ पे एंट्रेंस ऑप्शन में जाके मैं फेड पर क्लिक कर देती हूँ। तो फेड इफेक्ट ऑटोमेटिकली एंट्रेंस में जाके फेड इफेक्ट ऑटोमेटिकली रिप्लेस हो जाएगा। और अभी ड्यूरेशन यहाँ पे मैंने 50 ही रखा हुआ है, यहाँ पे मुझे कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। तो इस तरह से हमारा animation इफेक्ट तो पूरा अप्लाई करके हो चुका है। अभी मैं एक काम करती हूँ, तो ये जो हमने ग्रुप बना के रखा था ये अल्फ़ाबेट सिलेक्ट करके ले लेती हूँ और यहाँ पे मैं राइट क्लिक कर देती हूँ। यहाँ पे मैं फॉर्मेट शेप का ऑप्शन एक्टिव कर लेती हूँ और ये जो अल्फ़ाबेट जो हमने ग्रुप करके रखा था, रखा हुआ था तो उसे मैं अनग्रुप कर देती हूँ। तो शेप फॉर्मेट में जाके ग्रुप ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे मैं अनग्रुप पर क्लिक कर देती हूँ तो ये अनग्रुप हो जाएगा। ये देखिए अनग्रुप हो गया। और यहाँ पे मैं दो और स्टॉप्स ऐड करना चाहती हूँ। तो देखिए मैं एक स्टॉप यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और, और एक स्टॉप यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। इस तरह से दो स्टॉप्स मैंने यहाँ पे ऐड कर लिए। ये देखिए वाइट कलर ही मैं रख देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने वाइट सिलेक्ट कर लिया और ये भी स्टॉप है, इसे मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे भी मैं वाइट कलर ही रखना चाहती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं वाइट कलर सिलेक्ट कर लेती हूँ। ठीक है, इस तरह से मैंने दो स्टॉप्स और ऐड कर दिए और उनमें वाइट कलर डाल दिया। और यहाँ पे ये जो स्टॉप्स है ये थोड़े मैं इस तरह से मूव कर लेती हूँ। देखिए ये, ये एक स्टॉप मैं यहाँ पे शिफ्ट करी हूँ और ये स्टॉप मैंने सिलेक्ट कर लिया, ये भी थोड़ा सा मैं मूव करना चाहती हूँ तो इस तरह से मैंने यहाँ पे मूव कर लिया और ये भी थोड़ा सा मूव कर लेती हूँ। अभी मैं कंट्रोल जी करके इस तरह से इसका ग्रुप बना देती हूँ। ठीक है, और वापस अभी ये जो अल्फ़ाबेट है जहाँ पे मैंने animation इफेक्ट अप्लाई किया था ये भी पोर्शन मैं सिलेक्ट कर रही हूँ। ये देखिए पूरा पोर्शन मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके ले लेती हूँ। और अभी हम क्या करेंगे तो यहाँ पे इफेक्ट्स ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे ग्लो इफेक्ट मैं इसके ऊपर अप्लाई करना चाहती हूँ। तो यहाँ पे मैं कलर सिलेक्ट कर लेती हूँ, ये वाला। ये देखिए ये ब्लू जो लाइट ब्लू कलर था सबसे लाइट था वो कलर मैंने सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे साइज ऑप्शन में जाके मैं यहाँ पे सेटिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मुझे फाइव चाहिए तो उसके हिसाब से मैं यहाँ पे फाइव रख देती हूँ। और नीचे ट्रांसपेरेंसी सिक्सटी परसेंट चाहिए मुझे, तो उसके हिसाब से मैं नीचे की तरफ सिक्सटी रखने वाली हूँ। ठीक है, ये फाइल थोड़ी मेरी हेवी हो चुकी है क्योंकि बहुत सारे animation इफेक्ट मैंने इसके अंदर डाले हुए हैं, इसकी वजह से थोड़ी हेवी लग रही है। तो स्लो स्लो थोड़ा हो रहा है सब। ये देखिए मैं ट्रांसपेरेंसी सिक्सटी डाल देती हूँ और एंटर की मैंने प्रेस कर ली।
सिक्सटी परसेंट हो चुका। तो अभी हम क्या करेंगे, तो ये फॉर्मेट शेप का ऑप्शन मैं ऑफ कर लेती हूँ। ये देखिए यहाँ से बंद कर लिया, animation भी पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो ये animation पैन भी मैं यहाँ पे बंद कर देती हूँ। और अभी हम क्या करते हैं, ये जो अल्फ़ाबेट है इसे उठा के ये जो animation हमने दिया था इसके ऊपर रख देते हैं। देखिए इस तरह से मैं इसे प्रॉपरली एडजस्ट करके ले लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने एडजस्ट कर लिया और इसे सेंड टू बैक करना है हमें। तो अभी शेप फॉर्मेट के अंदर जाके मैं इसे सेंड टू बैक कर लेती हूँ। तो यहाँ पे शेप फॉर्मेट पर मैंने क्लिक कर दी और यहाँ पे हमें सेंड टू बैक करना है। तो यहाँ पे मैं सेंड बैकवर्ड पर क्लिक कर देती हूँ और सेंड टू बैक पर क्लिक कर देती हूँ। तो ये पीछे की तरफ चला जाएगा अल्फ़ाबेट। और अभी हम क्या करते हैं, तो इसका animation चेक करते हैं किस तरह से animation हमारा बन चुका है। तो उसके लिए मैं स्लाइड शो पर क्लिक कर देती हूँ। तो देखिए कितना खूबसूरत सा animation यहाँ पे बन चुका है। अभी मैंने ए अल्फ़ाबेट के ऊपर ये animation बना के दिखाया है। आप किसी भी अल्फ़ाबेट के ऊपर ये animation बना सकते हैं। थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग टास्क है, मैंने बोला था वैसे ही, क्योंकि देखिए यहाँ पे छोटे-छोटे पार्ट्स में हम अपना अल्फ़ाबेट डिवाइड करते हैं और उसे बहुत सारा animation दिया जाता है। उसकी वजह से ये जो प्रोसेस है थोड़ी स्लो हो जाती है, इसके लिए थोड़ा टाइम लगता है। फिर भी बहुत खूबसूरत सा animation यहाँ पे बन चुका है, बहुत खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही रियलिस्टिक लग रहा है। हीरे जैसा चमचमाता हुआ अल्फ़ाबेट हमारा यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है और वो भी powerpoint में। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा अच्छे से और पसंद भी आया होगा। तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.